समझो कल कमने कह पढ़ा था क्या पढ़ा of इन सारे मुद्दों पर मैंने अच्छे से चर्चा किया था आप लोगों ने सीखा था तो बच्चों, आज की कलास में हम लोग क्या करेंगे भाई? आज की कलास में हम लोग एक्सरसाइज पे आएंगे आप सभी NCRT किताबे लिये हो तो बताओ हां लिये हो सभी लिये हो ना NCRT किताबे लिये हो ना भाई या अनुराग, become creative, देखो बच्चा चलो फिर 9th NCRT Maths ओके ये कलास सभी बोर्ड के सभी चात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है UP Board, MP Board, दिल्ली बोर्ड आपका सीबेसी बोर्ड जो भी कहें हर एक बोर्ड के लिए सब के लिए इंपॉर्टेंट है वही कहीं से भी हो जारखन, विहार, कनाटा, केरल क्योंकि जो NCRT pattern है हम ये जानते हैं कि language अलग-अलग हो सकती है अलग-अलग राज्यों में लेकिन syllabus वही होता है अगर कोई भी exam की बात करें competition आगे चलके आपके भविश से की तो भी या जब कोई भी vacancy आती चाहे YUP police की आती है या भी हार पुलिस की तो भारम भरते है पूरे देस के लोग है ना ऐसा होता है कि नहीं मतलब कोई परतीबंद नहीं होता है कि भाई भी भी हार की vacancy आई तो क्यों भी हार वाले भरेंगे तो इस वज़या से जो पाठेकरम होता है पूरे देश में एक ही होता है अलग अलग नहीं होता है आगे बात करें हाँ थोड़ा बहुत लेखक राइटर के अधार पे डिफ्रेंस होता है कहीं थोड़ा थाफ कहीं थोड़ा मतलब लोग कुष्टन होते हैं कहीं मान लीजी आज हम बात करेंगे polynomial बहुपद क्यों भाई यही तो चैप्टर है बहुपद आपको clear दिखतो रहा है महाँ बहुपद क्या होता आप जानते हो सभी बत्चे बतायों बहुपद क्या हैं बहुपद को इंगलीस में किया बोलते हैं इंगलीस बड़ी अजीब साइस की पॉली नॉमियल है है ना यहीं इंगलिस होती है बाई उच्चारण नहीं तो होता जो मैं बोला यह क्या होता है कि इसकी परिभासा हम आपको दो तरह से देंगे पहली डिफनीशन अगर आप यहां पर देखो बच्चा तो पहली इटी जा चैन आफ टम्स अब कहोगे इंगलीस तो मुझे नहीं समझ में आ रही है बता रहा हूं इटी जा चैन आफ टम्स यह केवल एक लाइन की परिभासा है लेकिन इससे आप लोग न का लिख दिया इटी जा चैन आफ टम्स में हिंदी में बता रहा हूं आप टेंसन मतलो हिंदी में पूरा बिस्तार से जल से तुम चाहते हो ऐसे ही चर अचर अब यह मत कहना चर अचर क्या है नहीं फुद मारेंगे कल मैंने चर अचर ही पढ़ाया था पूरा टाइम हां चर अचर चर के गुडांक और उनके घातांक के जोड़ घटाना गुड़ा इवं भाग की किरिया वाले बीजगणितिये बेंजक यानि अलजेबरिक एक्सप्रेशन को बहुपद गहते हैं कुछ दिमाग में गुसा फिर से सुनो चर अचर एवं चरों के गुडांक घातांक के जोड़ घटाना गुड़ा भाग वाली किरिया और आगे क्या वाले बीजगणितिये बेंजक को पहुपद गहते हैं जैसे देखो यहां पर एक एक एक्जामपल देखो अगर मैंने लि कि अद्क अधान ये याट्वाएर प्लस 9X-1 यह एक बहुपद है आप पहूगए यह तो गुरु जी इक दुगात समीकरन भी है वह भी है हम यह दुगात समीकरन भी है लेकिन पहले एक बहुपद है समीकरन बाद में है जैसे हम लोग पहले इंसान है फिर उसके बाद हम कुछ समझ में आ रहा हैं काजल जी गुड इबनिंग हरसीद गुड इबनिंग बच्चा गुड इबनिंग विसाल कुमार परजापती सूरच सरोज तो अगर आप चाहो तो यह definition लिख लो अगर सच्चे दिल से पढ़ोगे तो पूरी guarantee लेते हैं तीन लाख बच्चों का विस्वास है टॉप करोगे mathematics में लेकिन इमानदारी से पढ़ोगे जो हम पढ़ा रहें इसको पढ़ोगे नोट्स बनाओगे कापी में लिखो गए तब ऐसे नहीं कि आके कलास देख लिए थोड़ा देर फलाने कमेडी देख लिए निकल लिए तो ऐसे नहीं होने वाला जब कलास शुरू हो तब जुड़ो जब खतम हो तब कलास छोड़ो जितना पॉइंट लिखवाए उसको नोट करो कापी में एक एक बात सुनो समझो दिल दिमाग सब इधर रखो तब है आएगा चलो देखो समझो तो यह हो गया बहुपद आप समझ गए यानि कि कोई भी चर अचर चर अचर मैं कल बहुत अच्छे से बताया हूं बच्चा चर को वरियेबल बोलते हैं अचर को कांस्टेंट बोलते हैं इनका जो सलूसन होता एक परकार सिंकी जुकिरिया होती चाहे वह जोड़ घटाना की हो या गुड़ा भाग की हो तो इस तरह से जो एक अलज है ललित कुमार समझ में आ रहा है अधिती गुपता बहुत अच्छे बेरी गुड़ एन एक्सप्रेशन आप मोर देन तो अलजेबिक टर्म्स इच काल पॉलिनॉमियल बिलकुल करेक्ट तो सीबसी वाले जो बच्चें वो तो सब समझ गये होंगे इसलिए हम दोनों पॉल पलस होता नहीं बवब ऑद ऐसे भी हो सकता बच्चा और टीन एक्स वाई यह भी क्या है कि यह इभावपद है कि बोलो कोई बताया जिमन चैने बवब हैं कि अहां यह बहुपद है या यह नहीं मनोज यादो टेलीगराम पर साइंस की पीडियाप नहीं आया बेटा पीडियाप अभी तुरंते नहीं आएगा पहले कुछ पढ़ाया जाएगा तब आएगा जब एक चैप्टर खतम हो जाएगा साइंस का तब पीडियाप आएगा यह नहीं कि आज दूपॉइंट लिखव लिखता हैं कि अई एक पढ़त नहीं है एक द्ब्रफट्र समस्क्र м ha कुछ अपर और इसकी बारे में आपको हम डिटीयल में बताएंगे थुड़ा से रूक हो एक पढ़त वाँ तिर बारे में अगर बात करें तो इसे एक परकार से राइखिक बहुपद बोल सकते हो अगर बात करें हम इसमें कई से बहुपद तो बोली नहीं सकते हो क्योंकि इसमें दो से अधिक अगर पद है तो यह एक पद है इसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं जो टम्स होता है पद इसके दो भाग होते हैं एक आपका चर वाला पार्ट होता है एक अचर वाला होता है तो बच्चा अगर चर वाले पद की बात करें तो यह बारियेबल पार्ट है क्या है बारियेबल और यह कॉंस्टेंट पार्ट है क्या है यह कॉंस्टेंट हिंदी वाले इसको लिख लें अचर यह अचर पद है ती रहे होना सभी तो यह चीज होता है आप सभी समझो यहां पर बच्चा देखो सभी ध्यान से पढ़ो बाकिक दूसरा काम ना करो तो अब हम आगे बात करते हैं जो मतलब की बात है वह यह आप लोग समझ गए यह भी बताना जरूरी था कोई भी पद में दो पार्ट होता है ए कि मौनोमियल बाइनोमियल ट्रिमोनियल यह एक परकार से बात करें तो बहुपद के छोटे चल लोग के बात करना है नहीं देखो चलो आगे समझते हैं अब आप लोग नई हेडिंग लिखो नहीं हेडिंग लिखो जो हम बना रहे हैं उसको बनाओ तीन आपको कालम बनाने हैसे वहां पर आपको समझना है देखो बच्चा जो लिखवा रहे इसका नोट से जरूर बनाओ अब मैथमेटिक्स की पीडिएप नहीं देंगे बेटा याद रखना क्योंकि गड़ी तुम बनाओ ऐसे बनाओ आइसे बनाओ सभी बच्चे कितना बनाओ गे तीन-चार लाइन बनाओ गए इस ठीक है बच्चा देखो दूरी होईगा तीन होईगा कि चार है ठीक है चलो तो लिखो सबसे उपर लिखो आं मॉनोमियल इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता एक पद देखो अब मतलब समझो मैं आपको क्या सिखाने वाला हूँ बहुपद की पूर्ब पीडियों के बारे में बात कर रहे हैं जैसे हम लोग हैं तो हम लोग की पूरबज के बारे में कोई बात करे अगर हमारे पूरवज के बारे में अच्छे फिजान जाएगा वो हमारे दादा पर दादा के बारे में तो हमारी कहानी तो वैसे उसको मालूम हो जाएगी कितने अच्छे हैं तो वैसे हम क्या करेंगे बहुपद के पूरवजों के बारे में चर्चा करते हैं तो बहुपद के पहले क्या होता है मॉनोमियल जिसे बोलते एक पद एक पद जो अभी मैंने आपको लिखके दिखाया था वैसे ही कुछ होगा जैसे मालो नौ वाई लिख दिया यह क्या है एक पद है ठीक है बच्चा अगला लिखो बायोनोमियल इसका मतलब होता है बच्चा दूइपद दूइपद यह वर्ड याद रखना अगर आप सिबेसी वाले हो या यूपी वाले हो बईया कौनों भी बोर्ड है हिंदी मीडियम हो एंगलिस मीडियम हिंदी इंगलिस आपको दोनों वर्ड आने चाहिए अगर आगे चलके आपका सब्सक्राइब करना है या फिर कुछ अच्छा करना मेडिकल के चेत्र में जाना है तो आपको मैथमेटिकल इंगलिस आनी चाहिए है वैसे आपको इंगलिस भले न आए है नहीं तो मजा नहीं आएगी गनेश बर्मा बेटा और धेर में आओ रंघा ताइम पे चलके तब समझ में आएगा थिक्क है आगे लिखो ट्रेलों म्ैल करने मीर्ग मेंस तीरक सिस्टम से पढ़ोंगे ति दो आएगे पूर फूर आइम पढ़ोंगे तब क्लिक हो ट्रिम मतलब तिरपद अब मैं तर्ट लिखवा दे रहा हूं देखो बच्चा दूई पद का मतलब जैसे मालो सेबन वाई प्लस वन यह दूई पद हो गया अब दूई से अधीक पद हो जाए जैसे तिरपद मालो 9x का स्कॉायर प्लस 3x प्लस वन यह तिरपद हो गया अगला आता है आपका जिसके बारे में हम सारी कहानी कर रहे हैं पॉलिनॉमियल यह बहुपद यह क्या बच्चा यह बहुपद है यह तीन से अधिक पद अब हम यह नहीं कहेंगे चार पद नहीं बच्चा एक पद अगर होगा तो प्लस वन क्या है एक पद है दूइपद है तिरफद है बहुत तो अगर तुम पढ़े नहीं हो तो इसे देखो एचाटा गठाजी से कुछ समझ में आयेगा है नहीं हम पले नी पढ़ने वाला है अगर समझे रहो गे तो जान जाओगे कि इसमें देखो एक वीच में चिन्द लगा एक पद य अधिति गुपता समिक्षा प्रिया सर्मा बाल कृष्णा दूबे सब को समझ में आ रहा है न तो भाई आप लोग इस सेशन को लाइक करो बाबु ऐसे मज़ा नहीं आ रही ठीक है बिल्कुल मज़ा नहीं आ रही अगला कंसेप्ट हम आपको शिखाने चल रहे हैं सभी जो सेखने होती और हैं और वह विल्कुल फूरी पढ़ा रहा हूं मैं टाइम नीकॉल रहा हूं आपके लिए अलग स तो आप लोग सेखने लSch вли glued से करके आजाओ और पिर आगए बढ़ते हैं झाल जोनी अब अटका इसको मिटाता हूं श्रीन साट ले लो गो स्क्रीन स्क्रीन साट ले लो मैं हट गया हूं कि चलो मैं बोलता हूं तो इसका मतलब यह थोड़ी कि मैं पांच दिन रुका रहूंगा तुम इसक्रीन साट लेते रहोगे एसा तो नहीं होने वाला ना अच्छा तो अब आप लोग टाइटल डालो बहुपद की घात एक दम मारे परिसान केकर रख दीए सही बता रहए हूं निकुल कुमार, अब्बु कुमार, ठीक है बच्छा पड़ाई कर लो, पड़ाई कर लो, लिखो बहुपद की घात, टाइटल डालो, आप जानते हो, किसी भी बहुपद की अगर एक घात होती है दिखतं, तो उसे क्या बोलते हैं, कोई जानता है तो बताए, एक घात वाले बहुपद को क्या बोलते हैं, बहुपद की घात, लिखो बच्चा, डिगरी आफ, डिगरी आफ, पलिनॉमियल, डिगरी आफ, पलिनॉमियल, बहिया ये कौन सी डिगरी की बात हो रहे है जरा ध्यान से समझना, संकेत कुमार, आ रहा कुछ समझ में बच्चा, आकास यादो, नहीं, नहीं, वो नहीं है, मोनोमियल जो काका बोल रहे हैं, वो सब नहीं, वो सब हो गया, उसकी काम कतम हो गई, नहीं, मोनोमियल नहीं, वो तो एक पद है, उसकी बात अलग है, घात की बात हो रही है, घात क बनाओ ऐसे जैसे अभी मैंने बनाया थे चलो कालम बनाओ ऐसे बनाओ यह मारकर मुझे लग रहा है बहुत ज्यादा नहीं चलेगा थोड़ा हलका चल रहा होगा न कि चल रहा है दिख रहा है ना बच्चा देखो बहुपद की घात अब यहां पर हमें तीन परकार का बहुप देखो समझो फिलहाल तो अभी मैं तीनी दिखाऊंगा आप लिखो अगर मानलो यहां पर बी वाई है और प्लस सी है तो यहां पर चर की अधिक्तम घात क्या है वही कोई बताए ऐसे बना लो चाहें चर की अधिक्तम घात चर की अधिक्तम घात क्या है एक है तो भाईया अगर चर की अधिक्तम घात होती है एक तो बच्चा इसको बोलते हैं रैखिक बहुपद क्या बोलते हैं रैखिक बहुपद मतलब समझो वो एक पद बहुपद दुईपद बहुपद अलग है बच्चा हो दुईपद बहु अगर हम पिछला जो अभी पढ़ा है उसके अकार्डिंग देखेंगे तो यह क्या है यह दूइपद है यह यह दूइपद है यह लेकिन बहुपद वर्ड नहीं आएगा यह दूइपद है लेकिन अगर किसी टाइब का यह बहुत बहुपद है अप ऐसे बोलोगे तो यह रैखेग बहुपद है हम स剛剛 लेकिन पद इसमें दो है घात एक है गात अदिकता मेंपद क्योंकि भाई पे कोई घात नही तो हो जैसे रैकिक समी करन में पड़े हो ऐसे तो है चलो देखो इसके अलावा अभी यहां पर जो बी और सी हो क्या है बी और सी कांस्टेंट है बच्चा बी और सी क्या है constant है जैसे example यह मान लो B की जगा पे 7 और C की जगा पे 1 आगे देखो आगे देखो A Y square A Y square प्लस B Y प्लस D अब इसमें देखो इसमें Y की अधिक्तम घात क्या दो है न यहाँ पर लिखो चर की चर की अधिक्तम घात दो लिखो लो फटा फट लिखो चर की अधिक्तम घात दो देखो अगर अच्छे से समझो के बच्चा तो समझ में आएगा प्राजेस कुमारी बोल रही exercise बताओ तुम तो यहाँ से निकल लो जिनकी चर की अधिक्तम घात दो होगी वो क्या होगा दुई घात बहुपद होगा एक और लिखो यहाँ पर कुछ भी मानलो इसमें लिखो चर की अधिक्तम घात चर की अधिक्तम घात तीन तो भाईया इनको क्या बोलते हैं तिरगात बहुपद क्या बोलते हैं तिरगात बहुपद परिक्षा में आएगा ना तो मुँ बनाये रहे ना exercise करके बैठे रहो exercise करके बैठे रहो कुछ नहीं होने वाला है कांसेप्ट सीखो सब कुछ सीख जाओ तो exercise तुम खुद ही कर लोगे अभी देखना ना कर लेना तो बताना खतम हो गया जैसे exercise कर वाएंगे ना तुमको इतना तयार कर देंगे कि तुम्हें कुछ नहीं बताना पड़ेगा सब कर लोगे लेकिन अगर वही तुम्हें कांसे पूछ नहीं मतलब है इनको बस यही मालूम चले कि समिक्षा कहां से हैं पस इनका कल्यार हो जाए यह इतने में में ही इनका मतलब सब कुछ पूरा है चलो अंजिका बर्मा भाजी बिल्कुल कामेंट आरा आपका चलो हो गया स्क्रिन साट ले लिए अब हम चलेंगे एक्सर साइज पर तो बच्चा हो एक्सर साइज तभी आएगा जब तुम इसे कांसेप्ट को सीखे होगे नहीं तो फिर वहां भी मुझ बनाओगे तो हम कुछ करने वाले हैं नहीं हां चलो रहा ह plumbing आई इसे हो बाई हमारे जो टेक्निकल टीम के सदस्छे है जो फाल्तू की बात चीत करना हुं बलाब उंभी तहों पतास्ट नहीं देना है दुरिए को पनाइसंत को ब लाक करो हम बोल रहें जो भी फाल्तू की बात चीत करें उन्ने बलाब करो पांची लोग देखें ना 200 लोग देखें लेकिन पढ़ने वाले बच्चे देखें हां आल तुको बात चीत नहीं चलो अब इक्सरसाइज 2.1 खोलो इक्सरसाइज खोलो फटाफट देलना करो अब चलो इक्सरसाइज ओपन करो फटाफट मनु राजपूत परदीब धाकड रमेश पालिवार बेटा इंगलीज भी चलेगा इंतजार करो सिवम कुमार जब चैप्टर खतम होगा तब नोट्स आएगा मैथ वाला नोट्स नहीं आएगा मैथ वाला तुम्हें पढ़ना पड़ेगा हां मन्टू मन्टू बच्चा ठीक हो ना जूम कर रेव अब देखो अब चलो इक्सरसाइज पर आजाओ इक्सरसाइज 2.1 कुस् का थीक है आप लोग देखो लाइक कर रहो हूं का नहीं आरी जूलो हम बंड कर देंगे मैं खोपड़ी यहां सन्कीना तहाम है बन्द किया को बोला हूं एक बार कि बहonne कि लाग वाबव का है सुने इनका पर इसनों कॉ만र hace हैं और अगर आप वो जिम्मेदारी निभाएंगे तो हम आपको डेली पढ़ाएंगे फिरी में बिल्कुल यूटूब पे लेकिन आप कलास को रोज अपनी वाटसाप स्टेटस में लगाओगे मैं अभी चेक करूंगा कौन-कौन लगाया है आज मैं खुद देखूंगा अपने वाटसाप गूरूप में भी सेर करो लाइक करो यह आपका काम इसको नहीं करते हो तो फिर कलास नहीं मिलेगी तो फिर फोन ना करना मेरे पास हां चलो है तो बच्चा चैटर की बात करें 2.1 सभी बुक खोल लो पहले फटा-फट एक मिनट पहले आप लोग सेर करके आऊ तब बात करेंगे और चलो जल्दी जाओ सेर करके सबी जाओ तुरंब सेर करके आऊ पहले कलास को तब आप पुछ कर घए तुरंब फटा फट देर न करओ ऐसे नहीं अरही या देख्जो बस कि आदा मिनट लगेगा आप शेयर की बटन पर किलिक करो ले जाके अपने टेली ग्राम पर वाटसाप पर फेस्बूक पर जहां भी तुम्हारा मन करें एक जगा सेयर कर तो बस जहां भी तुम्हारे दोस्तों लोग ज्यादा हों वहां पे लिक दो इस इनको भी महत सीखना है है नायंत में पढ़ना आजाओ कि इतने तो करना है कि है अभी मेरे बोलने के बाद 30 लोगों ने लाइक किया 30 लोगों ए रभी पागेल का नंबर है ले लो सब लोग लेना हो तो ले लो बहुत परिसान नहीं है इनका नंबर ले लो सब चलो बच्चों फिर टाइम ना बिताते हुए आगे देखते हैं यह बताओ कौन-कौन किताब लिया है बैटा यह बताओ किताब लिये हो है NCRT वाली तो बच्चा अगर किताब लिये हो तो पहला कुश्चन देखो कह रहा है कि निम्लिकित बंजकों में कौन-कौन एक चर में वहुपद है और कौन-कौन नहीं है कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए एक बार फिर से सुनो exercise 2.1 class 9th की NCRT mathematics का solution है कुश्चन कह रहा है कि निम्लिकित बंजकों में से कौन-कौन एक चर रासी में रैखिक समीकरण है नहीं सौरी एक चर रासी में बहुपद है कौन-कौन नहीं है ये भी बताना है और अगर नहीं है तो क्यों नहीं है समझो आरती पाल आरा कुछ समझ में स्याम सुन्दर देखो बच्चा पहला है पहला 4X का स्क्वाइर माइनस का 3X प्लस का सेबन क्या ये एक चर रासी में बहुपद है पहले तो मुझे तुम सभी ये बताओ इसमें कौन सी चर रासी है जल्दी कमेंट करो एक सुर में इस समीकरण में या इस बहुपद में चर रासी कौन सी है सबको दिख रहा ना बच्चा ओललू तुमी से पूछ रहा हूँ इसमें कौन सी चर रासी है कमलेश मेवाड़ा सीवं मौम्मद हाफीज एक चर में बहुपत है अच्छा मनोज यादों ने बहुत सही बताया है बेरी गुड तीन चर है बहुत ना लायक होया तुम पगला हो सही में उसार कि ना रंजुदेवीज तुम मत आओ आज अच्छा है इसमें चर्रासी है वह यक्स है अगर पद की बात करें तो तीन पद है जर यशिक है टीक है कि बिंजय को में से कौन एक चर्रासी में बहुपत है और कौन नहीं है एक चर्रासी में बहुपद कौन नहीं है, इसका मतलब ये है कि जैसे ये 4X का स्क्वाइर होता माइनस ये 3Y प्लस ये 7 होता तो ये नहीं था क्यों नहीं था? क्योंकि इसमें यक्स भी है, Y भी है इसमें 2 चर्रासी है क्या है भईया? इसमें 2 चर्रासी है बाबू यक्स भी है वाई भी है इसलिए ये एक चर्रासी में बहुपद नहीं था लेकिन इसमें यक्स है यहां भी यक्स है इसलिए क्या है ये एक चर्रासी में बहुपद है समझ गए ना बस इतना ही लिखना और कुछ नहीं लिखना है इसमें आगे लिख दो दिये गए बहुपद में एक चर रासी एक्स है इसलिए ये एक चर रासी वाला बहुपद होगा बस अपने हिसाब से कुछ भी लिख दो तुम समझ लो बस अगर एक्स के अलामा कुछ और होता इसमें जैसे वाई आ जाता जाता ये आ जाता तो एक चर कुमार क्या बोल रहा भई कि चलो तो यह हो गया आपका अगला इसमें दूसरा वाला देखो बच्चा दूसरा वाला कह रहा है क्या यह एक चर्रासी में रेखिक समीकरण है वाई स्क्वाइर प्लस अंडरूट दो बताओ क्या यह बहुपद है एक चर्रासी में बहुपद है या नहीं है देखो बच्चा इसमें एक चर्रासी जो है वो क्या है चर क्या है इसमें वाई है और एक के चर है वाई ही तो है बाकी और तो कुछ है नहीं इसमें इसलिए क्या है एक चर्रासी में रेखिक बहुपद भापद है विरह कि नहीं है राखिक का कामी नहीं में इसमें पूछा है तुम्हें इतना है एक चप्राइसी में भापद है पस तीसरा देखो बच्चा तीसरा कहरा 3 into under root t और plus t into under root 2 अच्छा एक बाद बताओ इसमें सभी ये बहुपद है या नहीं है मतलब एक चर रासी वाला बहुपद है या नहीं है कोई बताए निमन क्या ये एक चर रासी वाला बहुपद है कि नहीं है भाईया बताओ नहीं है बच्चा देखो इसमें under root t का तो वर्गमूल निकलेगा नहीं कि कोई वर्गमूल निकलके कोई पूर्ड संख्या आ जाए इसमें ना तो दो का वर्गमूल निकलेगा तो ये नहीं होगा ठीक है समझ रहे हो न क्योंकि इसमें ती जो है एक परकार से अगर देखो यहां पर तो स्वतंत्र रवस्था में है यह नहीं इसमें देखो जो चर था वो स्वतनता था उसमें कोई लफड़ा नहीं लगा था तो ये नहीं होगा यहां इसमें लिखो के नहीं यह एक चर रासी वाला पहुपद नहीं है चव्था चव्था है बच्चा का कह रहा है ये य प्लस तो अपान वाई देखो भाईया इसको तुम ऐसे भी लिख सकते हो वाई प्लस तू वाई का पावर माइनस वन लिख सकते हो कि नहीं पहले तो यह बताओ सभी आयूस जी ऐसे लिख सकते हो ना बच्चा ये भी क्या है एक चर रासी वाला बहुपद नहीं है क्योंकि इसकी घाद जो है वो पूर्व संख्या नहीं है क्योंकि इसकी घाद क्या है पूर्व संख्या नहीं है घाद पूर्व संख्या होनी चाहिए मिस्टर अमित सिंग बेटा तुमको जहां से आयो ना वहीं बेज देंगे अमित सिंग कि समझ पार हो ना यह तो तुम पढ़ लो यह तो आज भाग जाओ भाग जाओ नहीं हम बाग आदेंगे चलो यह हो गया समझ गया तो इसमें और भी पार्ट है क्या पाचमा पार्ट देखो इसमें एक और है आप लोगों में से कोई बताएगा पाचमा बहुपद है या नहीं है पाइब नंबर पार्ट बहुपद है या नहीं है देखो बच्चा जो फाइब वाला है वो कह रहा है कि एक्स का पावर टेन प्लस वाई का पावर थ्री प्लस टी का पावर फिप्टी यह बड़ा खतरनाक है बड़ा अजीब टाइब का यहां पे समझो यह कैसे है देखो यहां पे यहां पे समझो पाँच वाला यक्स का पावर टेन प्लस वाई का पावर थ्री प्लस टी का पावर पचास कहरा कि क्या यह एक चर्रासी में बहुपद है एक चर्रासी में बहुपद है तो बच्चा यह बहुपद तो है लेकिन एक चर्रासी में बहुपद नहीं है यह तीन चर्रासी वाला बहुपद है तो question में क्या कह रहा था निमनलिखित बेंजकों में कौन-कौन एक चर्रासी में बहुपद है और कौन-कौन एक चर्रासी में बहुपद नहीं है कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए तो ये लिखो यह एक चर्रासी में बहुपद नहीं है क्योंकि इसमें तीन चर्रासियां x,y,t सामिल हैं या 50,x,y सामिल हैं समझ गए ना सभी को समझ में आ रहा है ना बच्चा संकेत दोनी गुपता प्रिया सर्मा अदिते दुबंसी ठीक है बहुत अच्छे बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड़ बेरी गुड़ अगर मैं पढ़ा दूं इन सब को पूरा कंपलीट कर दूं आप लोग क्लास को सेर करके आओ तो मैं अगला कोईस्टन भी पढ़ा दूं पूरे एक गंटे पढ़ा दूं अगर बच्चे हंड्रेट की पलस हैं तब मैं आधा गंटा पढ़ाई दिया उतना देर हो गया आप ल साथ ही जल्दी सेर करके आओ कुईस्टन नंबर दूसरा हम लिखते हैं यहां पर भाई देखो जितने ज्यादा लोग देखेंगे हमारा भी उद्देश से पूरा होगा और हम आपको बिल्कुल दिल से पढ़ा पाएंगे बिल्कुल टेंसन फ्री हो करके इसलिए आप यह चैनल को सब्सक्राइब करें दूसरा वाला कोईश्टन में करवा रहा हूं और जो सब्सक्राइब नहीं करा वो कमेंट नहीं कर पा रहा होगा और भई क्यों भाई रुका हुआ है का और जो सब्सक्राइब करा वो कमेंट नहीं कर पा रहा हुगा रुक गया ना भाई कि रुका हुआ है का वीडियो रुका है थोड़ा सा इंतिजार करो कि यह फ्रीज कर रहा है मुझे लग रहा है ना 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 कि प्च्चों हमारी वाद सुन पा रहे हो आप लोग कि देखो थोड़ा सा रुक जाओ भाई पता नहीं इसमें कौन सी आफ़ात आ गई यह कि मुझे तो गुस्सा लाग रही इसको देख करके अगर मैं बंद कर दूँ तो फिर से इस पर सुरू हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा ना बंद करता हूं देखो कोई जाना नहीं अभी इसी चलेगा फिर से चलेगा जाना चलो बच्चा फिर से आगे हम हां आगे ना कि नहीं फिर से आगे हम हां जलो ठीक है कोई दिक्कत नहीं है आप देखो तुम तो नीचे का जो नंबर था ना वह भी बदल गया कलर दीला चल रहा था अलग चलने लगा ठीक है ठीक है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है अभी ने दूबे बच्चा पढ़ाई कर लो और कुछ मत देख question number दूसरा लिखो भई या disturb हो जाता बीच बीच में कहरा है कि निम्नलिखित में से परतेक में x square का गुडांक लिखिए परतेक में से x square का गुडांक लिखिए तो लिखो 2 प्लस x square प्लस x 2 प्लस x square प्लस x ये बच्चा question number second का पहिला पार्ट है इसमें x का गुडांक कोई बताएगा कोई बताएगा इसमें x का गुडांक कितना आएगा कह रहा है कि निम्नलिखित में से परतेक में x square का गुडांक गयाद कीजिए x square का गुडांक गयाद करना बच्चा गुडांक मैंने कल बहुत अच्छे से समझाया है गुडांग को इंगलिस में कॉफी सी एंड बोलते हैं क्या बोलते हैं कॉफी सी एंड बोलते हैं ऐसे कुछ होता ना इंगलिस देखो बच्चा यह x square है ना इसके आगे पीछे कोई गिंती है नहीं जैसे अगर यह 7x का square होता और मैं तुमसे पूछता कि x square का गुडांग क्या है तो बच्चा इसमें जो गुडांग था x square का वो 7 था अगर यह 15 y का square है या cube है तो y cube का जो गुडांग है वो 15 है समझ रहो ना लेकिन अगर भाया यह केवल y cube है इसके आगे पीछे कोई गिंती नहीं है तो यहाँ पे हमेशा 1 माना जाता है और इसका गुडांग क्या होगा 1 होगा समझ रहो ना उसी तरह से अगर यह सिर्फ x का square है तो इसका गुडांग हमेशा 1 माना जाता है यानि यहाँ पे क्या है 1 है इसलिए इसका गुडांग क्या होगा 1 होगा तो इस तरह से इसमें यक्स स्कॉयर का गुडांक आप लिखो गए यक्स स्कॉयर का गुडांक बराबर 1 कितना है? 1 है सभी बच्चे एक बात ये बताओ किसके किसके पास किताब है क्या आप लोगों के पास किताब है? बोलो यस, विसाल कुमार परजापती, रोहिर सिंग, मनु राजपूत, दसरत, ललिद सभी किताब लिए हो न बच्चा? भाई देखो, एंसी आरिटी बाली बुक लेके बैठोगे तो मज़ा आएगी समझ लो बुक नहीं लेके बैठोगे तो मज़ा नहीं आने वाली है लिख ले न बस, इसमें x2 का गुड़ांक 1 है, बाकी कुछ लिखना नहीं है, छापना नहीं है तुमें रमेश, प्रिया सर्मा, जिनके पास किताब है, उनका सब मिल रहा होगा, मज़ा अभी आ रही होगी उसे हम मानेंगे कि वो बहुत जानता है, और खूब बहुत सारा जानता है बच्चा इसमें x2 का इसक्वार का गुड़ां कोई बता दे निमन कितना है, पूजा कुमारी, दोनी गुपता, कैलास कुमार, रजक परतिभा कुमारी, लीजेंड, गौड, गेमिंग, अनिल, मालविय, मनोज बच्चा देखो, कलास बिल्कुल फ्री होती है, रात को 7-8 के बीच साइन्स भी होता है, बिल्कुल फ्री, दोनों टाइम आओ और पढ़ो, घर बैठे, मैथ और साइन्स, और आपके जो भी दोस्त दोस्त हैं, उनको भी बता दो, क्योंकि एक अगस्त से कक्षा दसका भी बैस शुरू हो रहा है, एक अगस्त से, सभी बच्चे आओ, खुब डेल सारी संख्या में बिल्कुल पढ़ो, एकदम फ्री घर बैठे, चाहे जब समझाने की पूरी गारंटी होगी, एकदम गोल के पिला देंगे, तुमको वैक्सीन लगा है, भाई बहुत अच्छे चिराग पटिदार, पूजा दंगी, ठीक है, अंसी का बर्मा, आपका भी सही है, माइनस वन है भाईया हो, माइनस वन है बाबू, देखो यहाँ पर माइनस का चिन्न पहले है न, तो इसका गुडांक एक से स्क्वाइर का माइनस वन है, जो सिर् और प्लस एक्स, इसमें एकस स्क्वाइर का गुडांक कीया है, कोई बताएं, इसमें एकस स्क्वाइर का गुडांक क्या है, इसमें बहुत सिम्पल है न, बता लोगे, तो इसतरह से आपका दूसरा कुष्चन भी ख़तम हो गया, तीसरा कहरा है, पैथिस घात के का एक एक उदारण दीजिए भाईया कहां रखोगे इसा उदारण लेकर के लो कर लो भाई दीप राज जी आ रहा समझ में सबको समझ में आ रहा ना राजेस पांडे ठीक है अगला कुशन में देखता हूं इसमें और कौन कराने लायक है वैसे सब तो मुझे नहीं लग रहा कि अ हां चलो कि 35 गात के एक और सव घात के दूई पदी का एक एक उदारण दीजिए ठीक है इसका भी उदारण लिख लो कि वसे मुझे लग रहा है चालिस मिनिट हो गया क्लास का टाइम ओबर भी हो गया ना कि 35 गहात कोई भी यह बना लोना यारो जैसे वाई का घात 3 गहात 35 अ क्या पूछ रहा था के दूई पद तो 3 गहात 35 front कर दो रहे बस तीन वाई कहात 35 प्लस one 35 घात का दूई पद हो गया यह इसको फिलहाल में कल बताऊंगा क्योंकि सब्सक्राइब जरूर करें जिससे कि वो भी घर बैटे पढ़ पाएं सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें सब्सक्राइब जो नहीं करें वो कमेंट नहीं कर पा रहें वो सोच रहे होंगे हम काय नहीं कर पा रहें यह लोग कुछ पैसा वीशा दमा करें का बच्चा बिल्कुल फ्री पढ़ रहें सब तुम भी सब्सक्राइब कर लो तुम भी फ्री पढ़ो चलें फिर आज का क्लास खतम करें गनेज, पटिल, धर्मावती, होपी निखिल, मनोज यादो मौर्निंग में साथ बज़े क्लास होगा मौर्निंग में साथ बज़े होगा बच्चा साथ बज़े ठीक है ठीक है, अच्छी बात है, बहुत से बच्चे बहुत बहुत दूर दूर से है भागलपुर बिहार से संकेत कुमार है, अभीनेजी भी जुड़े हुए है और सभी बच्चे जुड़े हुए हैं, तो खतम किया जाए अच्छा एक चीज़ पूछें, साइंस भी आप लोग पढ़ते हो न, यह बताओ, इसमें से कितने लोगों को कैल्सियम का संकेत मालूम है, चलो बताओ, थोड़ा सा मोखिक हो जाए, औरल हो जाए, क्योंकि पढ़ाई तो हो ही रही है मैत तो खतम होगी, मैत नहीं पढ़ाएंगे बाच कैल्सियम का संकेत जानते हो, सबसे पहले देखते हैं कौन बताता है, जो बताएगा मैं उसका नाम बोलूँगा कैल्सियम का संकेत, कल्टेस्ट होगा, हाँ, कल्टेस्ट होगा देखो ये गदहा बहुत गलत बता रहा है कैल्सियम का संकेत के नहीं होता है स्वामी बालदास गलत है पाल क्रिफन तुम्हारा भी गलत है बिटा अभीनो दूबे जी बिल्कुल अभीनो का सही है अभीनो दूबे का सही है बिल्कुल सबसे पहला सही जवाद दिया था अभी सब पास एक और चांस है किलसीम का पर्माडू कर्मांग इस से पढ़के चलना पड़ेगा ना इंतमें कवल मैशन लगा केे तुम तीर नहीं मार लोगे कैलसी एमować पर्माडू कर्मांग टमिक नमबर कि टना होता है कि इसका इसका सही जब आप नहीं दिया कोनों अभी तक यह इसी यह होता है कि मारा गलत रहा इसे चलिए जाओ तब ही ठीक है रहाम किस और गलत है रमेश बर्मा बिल्कुल करेक्ट सबसे पहले रमेश बर्मा ने बताया है कि काल्सियम का जो परमाडू करमांग है तो यह तारी चीजें भी याद रखा करो काम देता है सूत्र याद कर लो चोटे-चोटे कमेश्ट्री के संकेत याद कर लो आक्सीजन का संकेत तो जानते हो ना कलोरीन का जानते हो ना ऐसे चोटी चोटी चीज़े याद रखो यह बहुत इंपॉर्टेंट है जिनको नहीं याद है तो चलते हैं फिर आज के लिए इतना ही बच्चों सुबह साथ बजे से साइंस की कलास होगी लाइब आप सभी उठ जाना सो के जल्दी और सुबह साथ बजे से देख लेना ठीक है सभी बच्चे लाइब आएंगे सुबह साथ बजे तो साथियों बहुत-बहुत धन्यमाद आप सभी को जैहिन सुबह मिलेंगे फिर फे आपकी एक और कलास के साथ ठीक है थाइंक्यू इक और सुन लो नव जीनगे से बेसिक मघ्थ होगी जिनको भी बेसिक सीखना है वो जरूर जूरेंगे ठीक है थिखना ना बच्चा रात के 9 बजे से और एक बात और सुन लो एक्ष्ट्रा में जो बच्चे क्लास की लिंक नहीं पाते हैं इस सऔर बेजी जाती है अब कैसे चैनल ज्वाइन करोगे इसके बारे में यूट़्ूब पे वीडियो देख लो से टेलीं आप्लिकेशन वाट्सआप की तरह एक्टिंग में और जैसे वाट्साप şu कर लो सारे क्लास के नौट है आपको पीडियाल अैप में मिलेंगे इकट्था मिलेंगे आप में बाकि डेली का टेली गराम में आ जाएगा तो आप सभी pbr study भी डाउनलोड करना यह सारा काम है आपके लिए ठीक है टेली गराम एप और PBR study app download करो इसमें सारा class आपको इकठा मिल जाएगा system से sequence से जिनको नहीं मिलेगा संपर करना